चलिए सो अनदर बेसिक सेशन को स्टार्ट कर रहे हैं। सो, आप लोगों को इतने सारे फंडामेंटल सेशंस प्रोवाइड ऑलरेडी किए जा चुके हैं, कुछ अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई या नहीं हुई आप लोगों की ऑडिट के रिस्पेक्ट में? अगर मैं जनरल सेंस में बात करूँ, because audit में जब तक आप एक ऑडिटर के प्रोस्पेक्टिव से सोचने नहीं लगोगे, कहीं ना कहीं दिक्कत आपको आ सकती है। तो मेरा आप लोगों से एक मतलब एक ओपिनियन जानना चाहूँगा मैं आप लोगों से कि, कि सर इतनी सारी क्लासेस हो गई, एक मॉक टेस्ट भी हो गया, क्या लेवल कुछ इंप्रूवमेंट हुआ नहीं हुआ? कुछ इंटरप्रिटेशन स्किल में इंप्रूवमेंट होना चाहिए, क्या आप लोगों ने सीखा है? थोड़ा सा इसके ऊपर मुझे आप लोगों से थोड़ा सा आप लोगों का फीडबैक चाहिए कि हम जो क्लासेस पढ़ रहे हैं वो आपके लिए बेनिफिशियल भी है या नहीं है कि हम डायरेक्ट मेन कोर्स शुरू कर दें, ये तो स्टार्टर्स है। हम्म? तो जो भी आपने सीखा है उसके बेसिस पर अगर आपसे पूछा जाए कि जब एक कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को आप ऑडिट करने जाते हैं तो एक ऑडिटर कुछ दूसरों के काम को भी यूज कर सकता है। तो हमारी जो हेडलाइन है वो क्या है? Using the work of other. कि जब आप एक कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट करने जा रहे हैं तो using the work of other क्यों जरूरी हो सकता है, क्या रोल होना चाहिए? एक थोड़ा सा जनरल सोचें, सोचना बहुत जरूरी है। फॉर ओपनिंग बैलेंस, चलिए अपने अपने फीडबैक देते जाओ। Using the work of other में रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी ऑडिटर की, क्या काम आ सकता है? जब तक दूसरे बच्चे भी ज्वाइन कर रहे हैं। Prior audit opening balance, no. Different client services to validate opening balance, accounting policy, जो भी आपके मन में थॉट आ रहा है, क्योंकि अभी आप जब तक as a auditor sorry auditor जैसे सोचना नहीं सीखेंगे ऑडिट में थोड़ी सी कन, इसलिए मैं अपने सेशंस को बढ़ाते जा रहा हूँ। अब बहुत सारे स्टूडेंट का कहना है कि सर ओपनिंग बैलेंस, यार ओपनिंग बैलेंस का दूसरे के काम को यूज करने से क्या लेना देना है? क्या मैंने आपसे ये बोला प्रीडिसेसर ऑडिटर? मैंने आपसे कहीं भी ये नहीं बोला कि प्रीडिसेसर ऑडिटर के बारे में हम बात कर रहे हैं। मैंने तो आपसे ये पूछा कि जब एक कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का आप ऑडिट करने जाएँगे तो क्या आपको किसी दूसरे के काम को यूज करना पड़ सकता है?
यस और नो? तो कौन वो दूसरे हो सकते हैं सर? क्या थॉट आप नहीं डेवलप कर पा रहे हैं कि वो दूसरा व्यक्ति कौन हो सकता है जिसके काम को हम यूज करें? मैनेजमेंट, कई बच्चे बोल रहे हैं मैनेजमेंट, ना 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 ना, अकाउंटेंट, प्रिपेयरर। तो चलिए हम आज तीन कैटेगरी में पढ़ने वाले हैं कि जब कभी भी आप एक कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट करते हैं तो आपको एक इंटरनल ऑडिटर के काम को यूज करना पड़ सकता है सर। एक कंपनी का इंटरनल ऑडिटर हो सकता है ना, तो हम तो इंडिपेंडेंट ऑडिटर हैं। हम कौन हैं? Independent auditor. तो हम क्या कर सकते हैं कि इंटरनल ऑडिटर के काम को यूज कर सकते हैं हमारे लिए। Sir using the work of specialist, क्या बीइंग ए ऑडिटर आप हर एरिया में एक्सपर्ट हो सकते हो क्या? सर हर चीज का नॉलेज एक सीपीए को नहीं हो सकता। सीपीए ने अकाउंटिंग का, टैक्सेशन का, फाइनेंस का नॉलेज लिया हो सकता है, बट एवरी फील्ड में तो सर वो कौन सी फील्ड हो सकती है जहाँ पर हम स्पेशलिस्ट का यूज कर सकते हैं? सोचो, जब तक आप आपके माइंड को डेवलप नहीं करोगे रट्टाफिकेशन लगेगा। सोचने की क्षमता बढ़ाइए कि कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का जब हम ऑडिट करने जाते हैं तो हाँ, एक ने ठीक लिखा सर, एक IT department वाला पर्सन हो सकता है। क्या हर सॉफ्टवेयर का आपको नॉलेज होगा? ऐसा जरूरी है क्या कि सारे सॉफ्टवेयर आपको चलाते आते हो? नहीं हो सकता। और कौन से एरिया में स्पेशलिस्ट हो सकता है? Who can be the specialist using the work of specialist? और कोई ऐसा जो आप सोचो कि यार, आप सोचो किसी कंपनी की बैलेंस शीट में आप किसी चीज का वैल्यूएशन कर रहे हो, जैसे प्रॉपर्टी का वैल्यूएशन कर रहे हो, कंपनी बोल रही है कि हमारी बिल्डिंग हंड्रेड करोड़ की है, क्या आप प्रॉपर्टी का वैल्यूएशन कर सकते हो? नहीं कर सकते सर। तो फिर आप क्या करोगे? आप उस प्रॉपर्टी के वैल्यूएशन की हेल्प ले सकते हो जो उस फील्ड में एक्सपर्टाइज होल्ड करता हो। और कोई फील्ड जो आपके माइंड में आती हो, क्योंकि मैं देख रहा हूँ क्लास में बिल्कुल सोचने पे बिल्कुल पाबंदी लगा रखी है बच्चों ने। सर कंपनी के ऊपर एक कोर्ट केस चल रहा है, तो लॉ के प्रोविजन का इंटरप्रिटेशन किसको ज्यादा बेटर आता होगा? अटॉर्नी को बेटर आता होगा या सीपीए को बेटर आता होगा? ऑब्वियस सी बात है सर, अटॉर्नी के पास ज्यादा स्पेशलाइजेशन नॉलेज होगा। तो attorney, lawyer, IT professionals, actuarial, actuarial profession आपने सुना है? एक्चुरियल, जैसे कि किसी कंपनी के एम्प्लॉय बेनिफिट। तो जब एक ऑडिटर ऑडिट के टास्क को टेक केयर करता है तो वो बहुत सारे दूसरों के काम को भी क्या करता है, यूज में लेकर आ सकता है। बताइए क्यों दूसरों के काम को यूज में लेकर आ सकते हैं? अब आप सोचना सीख ही नहीं रहे अभी भी। Why you want to take the work of others? What are the utilization of, of these specialist? क्या काम आते होंगे ये? लिखो बेटा, आज का सेशन आपके जनरल नॉलेज का ही सेशन है। To save time, ease in engagement, सब अपने अपने पॉइंट्स लिखो बेटा। ये बेसिक क्लास है, ये मेन क्लास नहीं, इसलिए मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछ रहा हूं। Ease in management, to save time, to bring expertise, और अभी भी मैं को अलग, to check the working of our, it help successful audit operation for audit. हाँ, ऑडिट एविडेंस, वेरी गुड सिमरन का ठीक है वर्ड। यार आप सोचिए, आप एक कंपनी की बैलेंस शीट, आपका काम क्या है? बार बार आप इस ऑडिट एविडेंस वर्ड को भूल जाते हो। मैं आपके दिमाग में ये वर्ड ही फिट कराना चाहता हूं कि आप एक कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट कर रहे हो और आप बिल्डिंग का असर्शन चेक कर रहे हो। अब असर्शन में वैल्यूएशन आता है कि नहीं आता है? असर्शन पढ़ा हुआ ना आप लोगों ने, वैल्यूएशन, एग्जिस्टेंस, ऑब्लिगेशंस, क्लासिफिकेशंस। तो आप वैल्यूएशन असर्शन चेक कर रहे हो तो आपको तो प्रॉपर्टी का नॉलेज ही नहीं है। तो जब आप किसी दूसरे के वर्क को यूज कर रहे हो तो वो क्यों कर रहे हो कि सर जिससे हम ऑडिट एविडेंस कलेक्ट कर सके, और ऑडिट एविडेंस क्यों कलेक्ट कर रहे हो? अगला पॉइंट अब आपका होना चाहिए, why we want to collect the audit evidence. क्या रीजन है हम ऑडिट एविडेंस कलेक्ट कर रहे हैं? सर जिससे कि हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर अपने ओपिनियन एक्सप्रेस करें। तो ये जो तीन चार कीवर्ड हैं इसके ऊपर बहुत सारा चीजें घूमती हैं कि आपको ऑडिट एविडेंस कलेक्ट करना है, आपको ऑडिट एविडेंस चाहिए। तो अब मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछता हूं। एक ऑडिटर जो है वो एक स्पेशलिस्ट के टास्क को यूज करने वाला है। स्पेशलिस्ट जैसे कि प्रॉपर्टी वैल्यूएशन, उसने बोला कि ये प्रॉपर्टी हंड्रेड करोड़ है, क्या ऑडिटर को उसकी बात को मान लेना चाहिए या कुछ और करना चाहिए? वो ऑडिट एग्जामिनर ने आपको एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिया कि इसको ट्वेंटी फाइव ईयर का प्रॉपर्टी वैल्यूएशन में एक्सपीरियंस है या एक सुप्रीम एपेक्स कोर्ट का वो अटॉर्नी है और उसका कहना है कि कंपनी के लिटिगेशन में ये डिसीजन आने वाला है। You will accept the opinion of the expert और नॉट, और नहीं तो फिर क्या करेंगे?
अब कई बच्चे बोले सर नो, नो और यस थोड़ी सीखना है, नो और यस बच्चे जैसी बात करते हैं। हाँ, अब परवेज इकबाल ने थोड़ा वर्ड सही लिख दिया। सर हम अपनी प्रोसीजर को अडॉप्ट करके देखेंगे कि वो जो ओपिनियन उसने दिया है वो सही है कि, तो एक ऑडिटर को अपना खुद की ऑडिट प्रोसीजर भी लगानी पड़ेगी। आप की भी कभी भी सीधे कोई पर्सन एक्सपर्ट है, चलिए अब मैं आपसे पूछता हूं, आपको किसी डॉक्टर की एडवाइस लेनी है कि डॉक्टर आपको एडवाइस कर रहा है किसी भी मैटर पे, आप क्या दो चीजें सबसे इंपॉर्टेंट देखते हो? किसी पर्सन से एडवाइस लेने जाते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट, या उसके काम को यूज करना चाहते हो तो आप क्या देखते हो? कुछ देखते हो कि नहीं देखते हो? एक्सपीरियंस, बच्चे लिख रहे हैं एक्सपीरियंस, मैं वर्ड चाह रहा हूं आपसे सही। फीडबैक, रिव्यूज, रिव्यूज तो गूगल खरीद के डल जाते हैं, बोलो कितने डलवाना है। रिव्यूज तो मार्केट में खूब मिल जाते हैं, आज डिजिटल जमाना है। अदर्स ओपिनियन, अभी भी वो वर्ड नहीं आया। रिजल्ट, ओ हो हो, नहीं नहीं, not at all. Professional judgement not. एक वर्ड है कॉम्पिटेंसी। अब, अब कोई पर्सन कॉम्पिटेंट है या नहीं है, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया होगा आपके लिए। यार आपने अगर डिसीजन लिया कि आपको मुझसे कोचिंग पढ़ना है, तो क्या आपने मेरा एक्सपीरियंस देखा है कि मुझे कितने साल का एक्सपीरियंस है? और चलो मैं बोल भी रहा हूं तो कैसे प्रूव करोगे कि मुझे एक्सपीरियंस है या नहीं है? तो कहीं ना कहीं आपने क्या देखना है सर कि जिस भी पर्सन के काम को हम यूज करने जा रहे हैं, क्या वो हमारे लिए उसका जो किया गया काम वो उस काम को करने के लिए कॉम्पिटेंट है या नहीं है, उसके पास वो स्किल, वो योग्यता है या नहीं है। तो जब भी आप किसी के काम को यूज करने जा रहे हो तो आपको कहीं ना कहीं देखना पड़ेगा कि उसमें वो कॉम्पिटेंसी है या नहीं है। तो अदर के जब वर्क को हम यूज करें तो अदर में भी ऑडिट में क्लासिफिकेशन दिया गया है कि क्या हम इंटरनल ऑडिटर के टास्क को यूज कर रहे हैं, क्या हम using the work of specialist use कर रहे हैं। अब ये स्पेशलिस्ट भी दो प्रकार के हो सकते हैं। एक एक्सटर्नल स्पेशलिस्ट हो सकता है, जैसे मेरी सीपीए फर्म है तो मेरे कंपनी में ही हो सकता है कोई अटॉर्नी मैंने हायर कर रखा हो, तो वो तो इंटरनल स्पेशलिस्ट हो गया मेरा। हो सकता है ना कि मैं अपनी, अ, जो फर्म है उसमें किसी अटॉर्नी को हायर करके रखूं, तो वो मेरा इंटरनल स्पेशलिस्ट हो गया। इसको हम बोल रहे हैं ऑडिटर स्पेशलिस्ट।
एक हो सकता है मैनेजमेंट कंपनी स्पेशलिस्ट। तो हम जब कभी भी ऑडिट का काम चेक करते हैं तो हम डिफरेंट डिफरेंट यूजर के टास्क को क्या करते हैं, अपने ऑडिट टास्क के लिए यूज करते हैं। तो जब हम किसी दूसरे के काम को अपने लिए यूज कर रहे हैं तो हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, और बीइंग ए ऑडिटर आपकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, वही सब सारी चीजें हम इसमें यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो हम डिस्कस कर रहे हैं सर ऑडिटर स्पेशलिस्ट। किसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं? Auditor specialist. तो एक सिंपल सी लाइन लिखी कि ऑडिटर का स्पेशलिस्ट कभी भी अकाउंटिंग और ऑडिटिंग वाला स्पेशलिस्ट नहीं हो सकता। बताइए क्यों? If the expertise other than accounting and auditing, why? कि हम ऑडिट, अकाउंटिंग और ऑडिट, ऑडिटर को स्पेशलिस्ट ही नहीं मान रहे। सर वो तो हम खुद हैं यार। ऐसा हो सकता है कि मैं एक सीए हूँ और दूसरे सीए को बोलूं कि यार आप ऑडिटर स्पेशलिस्ट हो, फिर हम दोनों में क्या फर्क रह गया? हम दोनों के पास सेम डिग्री है, तो वो कहाँ से स्पेशलिस्ट? मैं मतलब अपने आप को, अपने आप को स्पेशलिस्ट नहीं मान रहा हूँ। सोचिए, जिस फील्ड का नॉलेज मेरे पास है, जिस फील्ड की प्रिपरेशन मैंने की है, तो उस फील्ड के अलावा कोई पर्सन स्पेशलिस्ट होगा ना। अकाउंटिंग और ऑडिटिंग एक्सपर्टाइज को कभी भी ऑडिटर स्पेशलिस्ट नहीं माना जाएगा। तो ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? To obtain sufficient and appropriate audit evidence that auditor should determine whether the use of work is auditor specialist. तो ऑडिटर को देखना पड़ेगा कि उसे उस स्पेशलिस्ट के काम को यूज करना भी है कि नहीं करना है। अब मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, आप एक कंपनी की बैलेंस शीट देख रहे हैं और यहाँ पर एक कोर्ट केस चल रहा है, कोर्ट का केस चल रहा है, और आपने एक ऑडिटर स्पेशलिस्ट अटर्नी से इसके ऊपर डिसीजन ले लिया, तो ओपिनियन ऑडिटर का कंसीडर किया जाना चाहिए या स्पेशलिस्ट का? ये भाई साहब बाहर वाले व्यक्ति इंडिपेंडेंट है, वो बोल रहे हैं कि ये कोर्ट केस में लायबिलिटी नहीं आना चाहिए, तो आपका ओपिनियन कंसीडर किया जाएगा या स्पेशलिस्ट का ऑडिट ओपिनियन कंसीडर किया जाएगा? जल्दी लिख दो फटाफट इस बात को, फटाफट। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि वो अटर्नी इंडिपेंडेंट है, अब आप मुझे बताइए, देखो मैं जानबूझ के आपको कंफ्यूज करता हूं। कोर्स कौन सा पढ़ रहे हैं आप? CPA certified public accountant. Auditor कौन है? आप हो। तो क्या एआईसीपीए बॉडी आपको किसी दूसरे व्यक्ति की रिस्पॉन्सिबिलिटी पढ़ाएगी? तो अल्टीमेटली किसी भी कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर ऑडिट ओपिनियन एक्सप्रेस करने का पावर हमेशा ऑडिटर के ऊपर होगा। इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को ऑडिटर एक स्पेशलिस्ट के बहाने से यूज नहीं कर सकता। However the auditor has sole responsibility. तो देखो कैसे कंफ्यूज किया मैंने आपको। सर आप तो कंफ्यूज करते हो हमको जानबूझ के, आपने हमको ये वर्ड डाला कि वो ऑडिटर इस, वो जो पर्सन है वो स्पेशलिस्ट है, वो पर्सन इंडिपेंडेंट है, वो पर्सन को एक्सपीरियंस है, ऑडिटर को एक्सपीरियंस नहीं है। बस यही बात आपको एग्जामिनर भी ऐसे ही करेगा, वो देखना चाहता है कि आप इतने केपेबल हो या नहीं हो कि आपको कंफ्यूज किया जाए और आप फिर भी कंफ्यूज ना हो। Has the sole responsibility of the audit opinion. तो ऑडिट ओपिनियन हमेशा ऑडिटर ही देगा। And the responsibility is not reduced by the auditor use of the work of auditor specialist. तो हम ये नहीं कह सकते कि हमने उसके काम को यूज किया तो भैया ओपिनियन उसके, उसका कंसीडर किया जाएगा। अल्टीमेटली हम उसकी हेल्प ले सकते हैं to obtain sufficient and appropriate audit evidence. बस हमारा काम यही है कि हमें उसकी हेल्प से sufficient and appropriate audit evidence collect करनी। अब सर वो कौन-कौन हो सकते हैं ऑडिटर एक्सपर्ट? तो अभी आप लोगों से पूछा तो आप लोगों ने बहुत सारी चीजें सोचने की कोशिश नहीं की, जैसे प्लांट एंड मशीनरी का वैल्यूएशन कराना है, ज्वेलरीज का वैल्यूएशन कराना है, valuation of complex financial instrument, आप किसी शेयर मार्केट वाले पर्सन को बुला सकते हैं, work of art and antique हो सकता है, एक्चुरियल कैलकुलेशन हो सकते हैं, किसी specific industry oil and minerals reserves का हमें कैलकुलेशन करना है, इन्वायरमेंटल लायबिलिटी हमारे पास क्या आ सकती है, किसी कॉन्ट्रैक्ट को इंटरप्रिटेट करना है तो वो लॉ का कोई जानकार हो सकता है, physical characteristic relating of quantity. तो अब आपके दिमाग में एक बात बैठ गई कि सर अल्टीमेटली किसी भी कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर ओपिनियन एक्सप्रेस करने का पावर केवल और केवल किसके ऊपर है? ऑडिटर के ऊपर है बस। But he can take the work of others, he can use the work of others. Very important line, duty of auditor क्या होगी? तो जैसे आप लोगों से पूछा कि आप किसी के काम को यूज करना चाहते हो तो ऑडिटर का काम क्या है? Specialist has necessary competency capabilities and objectivity. तो CCO, competency, capability and objectivity. अगर आपका काम सिर्फ यही है कि आप उसकी कॉम्पिटेंसी और कैपेबिलिटीज को क्या करें, यूज करें। अब एक और वर्ड मैं आपको देना चाहता हूं, गेस वर्क करना आप लोग, सिचुएशन दो दे रहा हूं, ये दो सिचुएशन है बॉक्स में, ये सिचुएशन ए है, ये सिचुएशन बी है। ये एक स्पेशलिस्ट है, ये ऑडिटर है। ऑडिटर बोल रहा है कि यार मैं इसके भरोसे पर ये वाला रिपोर्ट देना चाहता हूं और ये अनमॉडिफाई देना चाहता हूं, अनमॉडिफाइड, और इसके ऊपर मैं भरोसा कर कर मॉडिफाई करना चाहता हूं। तब आपको दिमाग में पहली चीजें आना चाहिए कि अनमॉडिफाई मतलब क्लीन रिपोर्ट और मॉडिफाई मतलब ये बोल रहा है इसलिए मैं इस बात को गलत बोल रहा हूं। बी रिपोर्ट को ये बोल रहा है इसलिए मैं गलत बोल रहा हूं कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही नहीं है, या ये बोल रहा है इसलिए मैं बोल रहा हूं कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही है। कौन सा बेटर लगता है आपको, ए या बी? और लॉजिक, एक ऑडिटर स्पेशलिस्ट के काम को यूज करके बोलना चाहता है कि भैया मैं तो मॉडिफाई इसीलिए कर रहा हूं क्योंकि ये बोल रहा है, या ऑडिटर ये कह सकता है कि मैं तो अनमॉडिफाई कर रहा हूं because ये कह रहा है। ए और बी और नाइदर सी। चलो तीसरा ऑप्शन सी। तो यहां पर ये ध्यान रखिए कि यूजर को हम कभी ये नहीं बोल सकते कि ये financial statement true and fair view है because ये बोल रहा है। तो फिर बोलेगा फिर मैं आपकी बात पे क्यों भरोसा करूं, फिर आप क्या कर रहे हो। तो एक बात ध्यान रखिए, कभी भी क्लीन रिपोर्ट मतलब अनमॉडिफाइड ओपिनियन देते समय हम कभी भी स्पेशलिस्ट का नाम नहीं ले सकते। हम स्पेशलिस्ट का रेफरेंस दे ही नहीं सकते कि because of him, because of his और her work we are going to give the unmodified opinion. ऐसा कभी भी नहीं होगा, because फिर तो ऑडिटर की बातों पर भरोसा ही नहीं रहेगा। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर किसी चीज को बोलना है कि यार नहीं ये मॉडिफाई मैं कर रहा हूं because specialist ये बोल रहा है, तो फिर इस बात का रेफरेंस दिया जा सकता है। इसीलिए हाईलाइट किया गया है, the auditor should not refer to the work of finding of auditor specialist when expressing unmodified opinion. So whenever you are going to give unmodified opinion, you cannot refer the name of the auditor specialist, क्योंकि सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। लेकिन मॉडिफाई करने का मतलब केवल ओपिनियन एक्सप्रेस नहीं होता, मॉडिफाई तो किसी एक एरिया पे भी दे सकते हो आप, मॉडिफिकेशन लाइक क्वालिफिकेशन ओपिनियन। तो सी वाला तो ऑप्शन गलत था, B option the auditor may refer to the work of auditor external specialist if reference is relevant to understanding a modification. तो इसका ये मतलब थोड़ा सा माइन्यूटली समझिए, वो ये नहीं कह रहे आपसे कि हम दूसरे के कहने पर मॉडिफाई कर सकते हैं, मॉडिफिकेशन तो हमने ही करना है अल्टीमेटली, लेकिन इस मॉडिफिकेशन को कोई और अच्छे से समझ सके। जैसे मैं बोल रहा हूं कि ये कंपनी के लॉ का लिटिगेशन का मैटर का मैंने देखा और मैंने बोला नहीं, कंपनी बोल रही है कि लायबिलिटी नहीं आएगी, बट हम बोल रहे हैं कि लायबिलिटी आएगी। ये कंपनी के ऊपर कोर्ट केस चल रहा है, मैनेजमेंट का ओपिनियन है कि नहीं हमारे ऊपर लायबिलिटी नहीं बनती, we should not record the liability. हमने अपनी ऑडिट प्रोसीजर से चेक किया कि नहीं यार कंपनी गलत बोल रही है, कंपनी के ऊपर लिटिगेशन बनता है, कंपनी को अपने बुक्स में एक क्लेम क्लॉज लिटिगेशन मैटर को रिकॉर्ड करना चाहिए। अब हम इस बात को क्या कर रहे हैं, मॉडिफाई कर रहे हैं। तो इस मॉडिफिकेशन को और बेटर समझाने के लिए हम रेफरेंस ले सकते हैं कि स्पेशलिस्ट का कि देखिए एक अटर्नी का हम नाम दे रहे हैं यहाँ पर, मिस्टर जॉन जो अटर्नी है वो ट्वेंटी ईयर का एक्सपीरियंस रखते हैं, वो भी बोल रहे हैं कि इस प्रकार के मैटर में कंपनी के ऊपर लायबिलिटी आती है। तो मुझे बताइए, अब एक ऑडिटर जब किसी दूसरे पर्सन का नाम ले रहा है और मॉडिफाइड ओपिनियन कर रहा है तो उसको हम रेफरेंस पॉइंट में दे सकते, तो रेफरेंस दे सकते। लेकिन इस बात को भी हमने फर्दर स्पेसिफाई किया है, the report should state that reference does not reduce the auditor responsibility, कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी कहीं से भी कम नहीं हो रही है। मतलब आप एक बात अपने यूजर को बताना चाहते हो कि we are the sole responsible person, but for the modification purpose we can give the reference of the auditor specialist, but for issuing unmodified opinion we can not give the reference. तो ये तीन बातें आपको याद रखनी। ये जो मेरी फंडामेंटल क्लासेस चल रही है ना, इसमें से आप देख लेना पचास परसेंट आपका पेपर कवर हो जाएगा जब ट्वेंटी लेक्चर हो जाएंगे ना। सुन के नोट्स बनाते चलना आप लोग, बहुत कीवर्ड कीवर्ड उठा रहा हूं इस फंडामेंटल में। बात समझ में आ गई, भूलोगे तो नहीं तीनों बातें।
बात क्लियर हो गई है कि sir auditor specialist being a auditor. चलिए की पॉइंट्स बताइए तीन चार जो आपने अगर ध्यान से अटेंटिवली लेक्चर सुना है तो आप एक तो सर हमें कॉम्पिटेंसी चेक करना है, ऑब्जेक्टिविटी चेक करना है, और auditor is the only person, auditor will use the work of auditor only for the, मतलब we can use the work of specialist but modification और अनमोडिफिकेशन। तो ये सारे कीवर्ड्स आपको निकालने पड़ेंगे। जब तक आप सेल्फ मेक नोट्स बनाओगे, मैं सुपर ट्वेंटी पॉइंट्स बोल रहा हूं आपको। आगे बढ़ते हैं। अब एक होता है मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट, तो ये क्लाइंट ने अपॉइंट किया, हमने नहीं किया। तो क्लाइंट को कुछ फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनवाना हो किसी से, क्योंकि ultimately company is responsible, management is responsible for preparation of financial statement, for establishment of internal control. तो मैनेजमेंट क्या कर सकती है? तो आपकी ड्यूटी ये है कि आपको पहचानना है कि ये जो मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट इंटरनल है या एक्सटर्नल सोर्स है, क्या इसके टास्क को हम यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। In case the auditor should consider whether the individual organisation management specialist और एक्सटर्नल यूजर। तो कभी भी आप उस पर्सन का नाम अपनी रिपोर्ट में मेंशन नहीं करें। तो दोनों ही फर्क होता है, मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट अलग है और ऑडिटर स्पेशलिस्ट अलग है। अब ऐसे ही एक और आता है इंटरनल ऑडिटर। जब आप सीपीए बन जाएंगे, किसी कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को ऑडिट करेंगे तो आप इंटरनल ऑडिटर नहीं कहलाएंगे। आप क्या कहलाएंगे? आप एक इंडिप-, आपको ये तो पता है ना डे वन से कि एक इंडिपेंडेंट ऑडिटर होता है जिसका काम किसी कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर ऑडिट ओपिनियन एक्सप्रेस करना होता है, और एक होता है इंटरनल ऑडिटर। तो एक्सटर्नल ऑडिटर क्या कर सकता है? Use the work of internal audit कर सकता है। हम इंटरनल ऑडिटर के काम को यूज कर सकते हैं, और वो क्यों कर सकते हैं? अगेन ऑडिट एविडेंस, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑडिट एविडेंस, because we, हम अगर कोई, चलिए हम इंटरनल ऑडिटर के वर्क को अगर यूज करेंगे तो हमको क्या बेनिफिट मिलेगा? हम्म, वाई वी शुड, हाँ नेहा ने सही लिखा है, शाह ने भी सही लिखा, आप बच्चे सही लिखने लगे, बाकी सब। अब एक बच्चे लिख रहे हैं प्लान दी ऑडिट प्रोसीजर। क्या ऑडिट प्रोसीजर को प्लान करने के लिए हम ऑडिट प्रोसीजर को प्लान करने के लिए इंटरनल ऑडिटर को यूज करेंगे? नहीं सर, कहीं ना कहीं नेचर, टाइमिंग और एक्सटेंट, अगर हम किसी इंटरनल ऑडिटर के काम को यूज कर लेंगे तो कहीं ना कहीं हमारा रिसोर्सेज सेव हो सकता है, हम उन एरियाज की ओर ज्यादा फोकस कर सकते हैं जहां पर हमें लगता है कि रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट ज्यादा है, जहां पर आरएमएम ज्यादा है, जहां पर रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट ज्यादा होगा, उन एरियाज के ऊपर फोकस करेंगे। और जो रूटीन टास्क है उसके लिए हम इंटरनल ऑडिटर के काम को यूज कर सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है, जो एक्सटर्नल ऑडिटर है using the internal auditor to provide direct assistance, direction, supervision and review of the, तो हम इसके काम को डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट असिस्टेंस भी ले सकते हैं। लेकिन एक बात लिखी हमने, अल्टीमेटली डायरेक्शन और सुपरविजन और रिव्यू तो क्या करना पड़ेगा, एक्सटर्नल ऑडिटर को ही करना पड़ेगा। हम इंटरनल ऑडिटर के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते। स्टिल हम उसके काम को यूज कर रहे हैं, बट सुपरविजन हमारा ही होगा। तो ऑडिट एविडेंस कलेक्ट करना हमारा सबसे बड़ा ऑब्जेक्ट है। And using the internal auditor to provide direct assistance under the direction, supervision and review of the external auditor. अब आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, ये कैसे डिसाइड किया जाए कि इंटरनल ऑडिटर के काम को यूज करना है? क्या लिखोगे? How you will decide कि हमें इंटरनल ऑडिटर, क्या कहां पर लिखा होगा? क्या गैस हमें बताएगा कि इंटरनल ऑडिटर की को यूज करना है, या मैनेजमेंट से पूछें, या टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट में लिखा लें? क्या लगता है कैसे डिसाइड करोगे कि इंटरनल ऑडिट के काम को यूज करना है? हम्म, मैनेजमेंट से पूछेंगे, मैनेजमेंट बताएगा आपको इंटरनल ऑडिटर के काम को कैसे यूज करना है। कई बच्चे बोले सर ऑडिटिंग स्टैंडर्ड, और आप एक अपने आप को सोचो, आप एक कंपनी में जाते हो, आप अपने आप को एज ए ऑडिटर समझो कि आप किसी कंपनी में गए, कंपनी में पहुँचे, मैनेजमेंट आपने देखा यार बहुत सारा टास्क चेक करना है अपने को, आपने देखा सेल्स बिल भी है, परचेज बिल भी है, कैश बुक भी है, स्टॉक भी है, तो आपको पता चला इस कंपनी में एक इंटरनल ऑडिटर है, उसके काम को कैसे यूज करें ये कहाँ लिखा होगा? बेटा ये कहीं लिखा नहीं होगा, it is professional judgement. अब बार बार आप ऐसी चीजों की जो वर्ड में यूज करते रहता हूं, प्रोफेशनल जजमेंट, आरएमएम, ये दो चार वर्ड तो आप ध्यान से रख लो। पाँच छह क्वेश्चन आपको इसी बात पे देखने को मिल जाएँगे। Risk, risk of material misstatement, audit evidence, nature timing of extents, professional judgement, audit opinion, modified, unmodified, management representation, engagement letter, ये बहुत बार आएँगे। तो अब आप ऐसा क्यों बोल सकते हो कि मैनेजमेंट से पूछ के डिसाइड करेंगे कि हमें इसको कहाँ करना है? मैनेजमेंट तो बोलेगा जाके चेक कर लो फिक्स असेट्स। तो क्या मैनेजमेंट की बात को मान लोगे? मैनेजमेंट क्या तो अंडर में काम कर रहा है इंटरनल ऑडिट। इंटरनल ऑडिटर कभी भी इंडिपेंडेंट नहीं होता है। तो जब वो इंडिपेंडेंट नहीं है और उसके काम को यूज करने के लिए मैनेजमेंट से पूछोगे तो ऐसा मत करो बेटा। तो ultimately it is a professional judgement of the auditor. और इसके लिए हम सबसे इंपॉर्टेंट देखेंगे क्या है कि, चलिए मैं अब आपसे दो क्वेश्चन पूछता हूँ। एक इंटरनल ऑडिटर इंडिपेंडेंट हो वो ज्यादा बेटर है या ऑब्जेक्टिविटी हो उसमें वो ज्यादा बेटर है? इंडिपेंडेंट is more concern और ऑब्जेक्टिविटी। अपना अपना आंसर देना, इस बुक में नहीं लिखा वो लाइन मैंने, पढ़ के कुछ नहीं दोगे आप। जिनको इंडिपेंडेंट लगता है वो इंडिपेंडेंट लिखें। सर इंटरनल ऑडिटर का इंडिपेंडेंट से कोई लेना देना नहीं है, वो अपने काम के प्रति कितना अनबायस्ड है। ये ऑब्जेक्टिविटी वर्ड को बड़े ध्यान से समझो बेटा। ऑब्जेक्टिविटी ऑडिट में पास करने के लिए कीवर्ड्स को ढूंढना बहुत जरूरी है। Objectivity of the internal auditor, objectivity मतलब अनबायस्ड, अनबायस्ड बिहेवियर। क्योंकि हमने पढ़ा है कि इंडिपेंडेंट तो एक्सटर्नल ऑडिटर के लिए रिक्वायरमेंट है, इंटरनल ऑडिटर के लिए कभी भी इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट नहीं है। तो आप अगर उसके काम को यूज करना चाहते हो तो आपको देखना पड़ेगा कि और आपका रिलायंस और बढ़ जाएगा उसके ऊपर अगर वो उसकी में कॉम्पिटेंसी है।
वो सिस्टमेटिक और डिसिप्लिन अप्रोच में अपना काम कर रहा है। अगर आप इंटरनल ऑडिटर के काम को यूज करना चाहते हो तो objectivity, competency and systematic and discipline approach including quality control से अगर वो काम करता है, और अगर ऑडिटर का प्रोफेशनल जजमेंट ये बोलता है कि यार मुझे ऑडिटर, इंटरनल ऑडिटर के काम को यूज कर लेना चाहिए, तो मैं यूज कर, चार कीवर्ड है बस, फोर कीवर्ड्स। अब मुझे बताइए, अगर आपने आज के इस लेक्चर को बहुत अच्छे से समझा है, बहुत ही अच्छे से, तो मैं आज आपसे पांच छह क्वेश्चन लाइव सॉल्व कराऊंगा बुक के। समझ में आया आप सभी को कि नहीं कि क्या क्या हमको करना है? बातें क्लियर हुई कि नहीं हुई? अब देखते हैं, अगर हम सॉफ्टवेयर ओपन कर रहे हैं और तीन चार क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन में आप लोगों से एप्लीकेशन ऑफ माइंड पे करवाना चाहूंगा। और हमारा जो मॉक टेस्ट है वो दिसंबर के फर्स्ट वीक में होगा। जितना भी कोर्स हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जितना भी कोर्स आपको अभी तक पढ़ा दिया है, उसके बेसिस पे हम आपसे एक मॉक टेस्ट कंडक्ट करेंगे। हाँ, फ्रॉम the beginning तो सारा पढ़ना शुरू कर दीजिए आप लोग। और जो अभी आप लोगों ने दिमाग लगाया उसके बेसिस पे मैं आप लोगों से कुछ सैंपल बेसिस पर आप लोगों से एप्लीकेशन करवा के देखना चाहता हूं कि आप बेसिक्स को पढ़ने के बाद कितना दिमाग लगा पाते हैं। चलिए, व्हेन मैं क्वेश्चन को रीड करता हूं, when management specialist has assumed full responsibility of the client physical inventories. Management का स्पेशलिस्ट बोल रहा है कि मैंने क्लाइंट की पूरी फिजिकल इन्वेंट्री को काउंट कर लिया है, उसके काम के ऊपर रिलायंस आप कब कर सकते हैं? If four condition are mention. पहली कंडीशन है अगर ऑडिट रिपोर्ट में आप उसके काम का रेफरेंस दे देते हैं, auditor report contain a reference कि वो स्पेशलिस्ट फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहता है, या आप उसकी कॉम्पिटेंसी से सेटिस्फाइड हैं, तीसरी condition, circumstances made it impracticable or impossible for auditor to test the work done by the specialist. या तो आप उसकी कॉम्पिटेंसी से पूरी सेटिस्फाइड हैं कि वो कॉम्पिटेंट है, आपने उसको काम को करने दिया। तीसरा बोलता है कि ऐसे सर्कमस्टांसेस ही नहीं थे कि आप ऑडिट को चेक कर पाते, आप वो इन्वेंट्री चेक कर पाते। और चौथा, the auditor conclude that same audit test and procedure would have been applicable. वही प्रोसीजर लगाई जाती जो स्पेशलिस्ट ने लगाई है, सेम प्रोसीजर कंपनी का एम्प्लॉय भी लगा देता। अब आपका कंफ्यूजन डेफिनेटली बढ़ेगा इसमें। बहुत सारे बच्चे कॉम्पिटेंसी को देखकर बहुत खुश हो जाएँगे कि हमने तो रट के रट लिया था सर कॉम्पिटेंसी, है ना। बहुत सारे बच्चे बी पे दे देंगे। अब देखो मैं आपको कंफ्यूज करता हूं, क्या किसी में कॉम्पिटेंसी है इसी कारण आप उसके काम को एक्सेप्ट करेंगे? यार एक कंपनी बोलती है कि भैया ये बंदा है सर 20 साल का एक्सपीरियंस है, इसने काउंट कर लिया फिजिकल इन्वेंट्री, नाउ आपका काम हो गया, अब आपको काउंट करने की जरूरत नहीं है। अब मैंने हिंदी में बोल दिया तो आपको बेटर समझ में आ गया होगा कि सर ये तो हो सकता ना हो। अब पहली लाइन हम उसके स्पेशलिस्ट का नाम दे रहे हैं तो ये तो हो नहीं सकता, क्योंकि मैंने आपको पहले ही हिंट दे दी थी कि, तो अब आपके आंसर बदलना शुरू हो जाएँगे। देखो अब बी वालों ने सब फट से आंसर चेंज कर मारे, मेरे को मेरे कहने भर से मैंने आपका एक एंगल चेंज करा दिया, तो आपने सीधे, अभी तक आप ये नहीं सोच रहे कि क्या ऐसी सिचुएशन नहीं हो सकती कि कंपनी का स्टॉक बहुत, अब आप सोचो एक ऑडिटर है, आप एक सीमेंट की फैक्ट्री में जाते हैं और आपको इन्वेंट्री का वैल्यूएशन करना है, मैनेजमेंट ने बोला चढ़ जाओ सीमेंट की बोरियों के ऊपर, चढ़ जाओगे क्या आप? या मैनेजमेंट बोल रहा है कि देखो भैया सीमेंट की बोरियों पे आप नहीं चढ़ सकते, एक बोरी गिर गई आपके सिर पर लग गई तो आप ऑडिट छोड़ो, आप भगवान के पास प्यारे हो जाओगे। तो अब आपको लगेगा सी सही है सर, लगेगा ना, क्योंकि मैं आपको ऐसे ऐसे एग्जाम्पल दे रहा हूं। अब बताइए आपको क्या लगता है बी और सी? अब मेजोरिटी स्टूडेंट डी पे आ गई है। The auditor conducted the same audit test. अब यहां पर आपने पढ़ा the auditor conducted same audit test and procedure as would have been applicable if client employee took the physical. अब ये तीनों चारों में से सर तीनों ही एक जैसे लग रहे हैं, सही लग रहे हैं, लेकिन देखो आप लोगों ने अपने आंसर, तो पहला आपका आंसर था बी, जिसके ऊपर हम क्लिक करते हैं वो तो गलत है, क्योंकि अब मैंने आपको ध्यान से, मुझे पता है इसका आंसर, तो बी तो है नहीं। अब सी और डी में से ही आंसर है, ये भी फैक्ट है। क्या ये हो सकता है? ये तो हो ही नहीं सकता सर, क्योंकि उसकी तो आपको नॉकआउट खेलते आना चाहिए थोड़ा सा। तो जब मैंने आपको बताया ऑडिटर ने अपनी खुद की टेस्ट प्रोसीजर लगा ली है और इस बात का कंक्लूजन निकाल लिया है, यहां लिखा है ना ऑडिटर कंडक्टेड the same, ये लिखा हुआ है। तो जब ऑडिटर ने अपनी प्रोसीजर से टेस्ट कर लिया तो वो क्या कर सकता है, स्पेशलिस्ट के वर्क पे रिप्लाई कर सकता, रिलाई कर सकता कि हाँ यार हमने तो हमारी प्रोसेस को लगा के देख लिया है, तो हमने हमारी प्रोसेस को लगाया है, हमने पूरा फिजिकल इन्वेंटरी काउंट नहीं किया है। आगे बढ़ते हैं, ये तो बहुत ही सरल क्वेश्चन का आंसर है। Which of the following is not consider auditor specialist? Not consider, not. इसका आंसर गलत देने वाले बहुत जल्दबाजी कर रहे हैं। क्या इंटरनल ऑडिटर ऑडिटर स्पेशलिस्ट हो सकता है क्या? तो कई बच्चों ने ए दे मारा जल्दबाजी में। बेटा इंटरनल ऑडिटर कब होता है स्पेशलिस्ट? हो ही नहीं सकता वो। तो ऐसे क्वेश्चन पे जल्दबाजी नहीं करना है। मैं बस आपको ये प्रूफ कराने की कोशिश कर रहा हूं कि जो मैं फंडामेंटल पढ़ा रहा हूं उससे भी कितने सारे क्वेश्चन होंगे। आप देखो ये थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है, मैं बेसिक से जा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर आप दे सकते हैं। हम एक इंटरनल ऑडिटर के काम को यूज करना चाहते हैं, हम उसकी इंडिपेंडेंस और रिव्यू स्किल के ऊपर भरोसा करें या उसकी कॉम्पिटेंसी एंड ऑब्जेक्टिविटी पे भरोसा करें? तो सर आपने बार बार ऑब्जेक्टिविटी के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस किया था तो ऑब्जेक्टिविटी आ गया। तो इंडिपेंडेंस वर्ड देखो बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है, लेकिन अगर आपने लेक्चर सुन लिया तो आपके क्वेश्चन हो जाएंगे सही। मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि आपने पढ़ा कुछ नहीं अभी, सिर्फ मैंने जो बोला उसके बेसिस पे, फ्यू सैंपल बेसिस पे क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन जनरल नॉलेज का है। Auditor might consider the work of internal auditor. क्या उसका काम हमारे लिए कॉस्ट बेनिफिट हो सकता है? तो अभी आपको बताया गया था कि अगर हम उसके ऑडिट को यूज करेंगे तो हमारा टाइम सेव हो सकता है, तो टाइमिंग और नेचर आ गई। देख रहा हूं आप बैक टू बैक मेरे फंडामेंटल को सुनकर आप क्वेश्चन कर पा रहे हो, कुछ बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। अगला क्वेश्चन, अब आप ही पढ़ो और आप ही आंसर दो इसका।
In using the work of auditor external specialist, क्या उसके काम का रेफरेंस दिया जा सकता है? तो आपने फट से देखा होगा कि सर ने बोला था मॉडिफाइड ओपिनियन और आपने क्लिक कर दिया होगा। तो कीवर्ड मैंने आपको हाईलाइट करा दी, कीवर्ड्स। अब इस क्वेश्चन में आप गलती कर सकते हो, बट अगर आपने ध्यान से सुना तो नहीं होना चाहिए गलती। Auditor may refer and identify expert in report. तो सर आपने एक ही कंडीशन बताई थी कि उसका नाम तो तभी लिखा जा सकता है जब मॉडिफिकेशन हो। मॉडिफिकेशन वर्ड के ऊपर आता, आपने डिस्क्लेमर को देखा और डिस्क्लेमर से आपको मॉडिफिकेशन याद आ जाना चाहिए कि सर रिपोर्ट मॉडिफिकेशन में क्वालिफाइड डिस्क्लेमर एडवर्स, तो पिछला लेक्चर याद होना चाहिए। कीवर्ड्स, तो मैं आपको बस यही बताना चाह रहा हूँ कि अगर आपने मेरे लेक्चर को ध्यान से सुनने के बाद जिन कीवर्ड्स के ऊपर मैं फोकस कर रहा हूँ, आपके 80% क्वेश्चन सही हो जाएँगे। एक और क्वेश्चन, सरल क्वेश्चन है ये भी, मैंने समझाया नहीं है लेकिन फिर भी, which of the following statement is correct? Auditor use of work of actuarial, कि आप एक्चुरियल के वर्क को यूज करना चाहते हैं तो क्या आप क्लाइंट से कंसेंट लोगे? क्या इंटरनल स्पेशलिस्ट होना जरूरी है? क्या उसका अजम्पशन लेने की जवाबदेही ऑडिटर की है? तो ये सारे सर आप पढ़ रहे हो और आप अगर ऊपर का छोड़ रहे हो तो सर ऊपर का ही सही तो नहीं है कहीं।
हमारा काम तो यही देखना है कि क्या वो हमारे काम का भी है कि नहीं है, उसके वर्क को हम यूज कर रहे हैं। सरल है ऑडिट, सरल है अगर आपने लॉजिकली समझ लिया। चलिए अगला पॉइंट, आप ही पढ़ो, आप ही आंसर दो। ये क्वेश्चन टेक्निकल है, इसमें दो में कंफ्यूजन होगा आपको। Auditor required to perform substantive procedure, specialist assumption and findings. तो एक तो हम अपनी प्रोसीजर लगाकर देखें कि भैया उसने सही काम किया है कि नहीं किया है, तो सर हमको तो यही सही लग रहा है, क्योंकि सब्सटेंटिव प्रोसीजर लगा के तो अब अगर आप बोल दो तो ये, लेकिन सी में भी थोड़ा सा कंफ्यूजन किया गया है कि हम उसकी केवल मेथड को अंडरस्टैंड कर लें कि यार उसने किस मेथड से लगाया है, तो क्या ज्यादा बेटर लगता है। अब सही बोलूं तो आंसर दोनों ही सही है, लेकिन ज्यादा बेटर क्या है कि उसकी मेथड को समझ लें या अपनी ऑडिट प्रोसीजर लगा दें। तो मेजोरिटी बोल रही है कि सर अपनी सब्सटेंटिव प्रोसीजर लगा दें। अब यहां पर आपको थोड़ा सा लॉजिक बिल्ड करना पड़ेगा। कभी भी आप स्पेशलिस्ट के काम को अपनी प्रोसीजर से इसलिए नहीं समझते क्योंकि वो प्रोसेस आपको पता ही नहीं है। सब्सटेंटिव प्रोसीजर का क्या मतलब है? सब्सटेंटिव प्रोसीजर का मतलब कि पूरे डॉक्यूमेंट वगैरह पूरी डिटेल चेक करना, लेकिन जब वो काम ही इतने स्पेशलिस्ट नेचर का है तो आप वहां पर कभी भी सब्सटेंटिव प्रोसीजर नहीं लगा पाएंगे। आप केवल उसकी मेथड को ही अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो अब ऐसी जगह फंस जाओगे तो यहां पर आपको नोट्स बनाने चाहिए कि स्पेस। अब देखो मैं ये नोट्स बनाने की बात क्यों कर रहा था कि नोट्स बनाने आपको की पॉइंट्स कैसे बनाना है, कुछ मेन करिकुलम से बनाना है, कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करते समय ऐसे क्वेश्चन आएगा तो आप अपने पास नोट्स बना सकते हो कि अंडरस्टैंडिंग ही ली जा सकती है, सब्सटेंटिव प्रोसीजर परफॉर्म नहीं की जा सकती, क्योंकि सब्सटेंटिव प्रोसीजर तो बहुत डेप्थ में हो जाती है। अगर वो काम ऑलरेडी कर सकते तो फिर हम स्पेशलिस्ट को क्यों हायर करते? तो कुछ ऐसा तो नहीं है कि 99% आपके क्वेश्चन सही होंगे, वो तो पॉसिबल ही नहीं है। तो 85 सही करना है। चलिए कुछ और बेसिक क्वेश्चन, ये तो सरल है, अभी आपको अभी जस्ट पढ़ाया है। कब हम रेफरेंस में ले सकते हैं? तो सर बार बार मॉडिफिकेशन, क्वालिफाइड ओपिनियन। तो सर पचास परसेंट क्वेश्चन तो आपका कहना ठीक है कि आपकी जो लैंग्वेज को पढ़ लिया तो हो जाएँगे। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, अगर आपने हंड्रेड एंड वन परसेंट मेरे लेक्चर को दो बार सुन लिया और अपने की पॉइंट्स बना लिए, सत्तर परसेंट एमसीक्यू आपके सही हो जाएँगे। सेवेंटी फाइव परसेंट की मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ। तीस परसेंट, पच्चीस परसेंट आपको थोड़ा सा और इंप्रूव करना पड़ेगा। चलिए अगला क्वेश्चन, कॉम्पिटेंसी किसी की चेक कर रहे हैं तो कैसे पता करोगे? अब ये जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, कॉम्पिटेंसी किसी में योग्यता है ये कैसे पता की जा सकती है? मुझे आपकी योग्यता पता करनी है कि आप में वो स्किल है कि नहीं है एज ए ऑडिटर, तो मैं क्या करूँगा बताओ? तो सर आपके काम जो किया है उसको चेक कर सकता हूँ ना मैं, और आपने कोई काम किया है तो उसको मुझे चेक करना है, तो मुझे कहीं ना कहीं आपके डॉक्यूमेंट चाहिए। तो अब आपने देखो जनरल नॉलेज से इस चीज का आंसर दे दिया, क्यों? क्योंकि आपके दिमाग में वर्ड आ गया कॉम्पिटेंसी। वर्ड को समझना बहुत जरूरी था। कई बच्चे इंडिपेंडेंस पढ़ लेते हैं, वो इंडिपेंडेंट ढूंढ रहे होते हैं। अब ऑडिट सरल लग रहा है, मुश्किल है, इजी है, डिफिकल्ट लग रहा है? अभी आज का लेक्चर पढ़ के सर एप्लीकेशन किया, इंटरेस्टिंग कह सकते हो कि सर इंटरेस्टिंग है, लेकिन ये बात भी समझ में आ गई होगी कि सर याद तो नहीं हो पाएगा सर, ये कर पाओगे याद? सुबह से शाम तक रट्टा मारोगे कि क्या-क्या चीजें हैं? नहीं, not at all. अब अगेन कॉम्पिटेंसी आ गया। When assessing the internal auditor competency, तो सर अभी आपने रिकॉर्ड की बात करी थी, तो रिकॉर्ड देख के पूरा भी पढ़ो, ये वो रिकॉर्ड नहीं है जो आप ए पे पहुँच गए, कई बच्चे ए पे पहुँच गए तुरंत। सर उसके पास कोई प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन है, organisation level which internal auditor report, policies prohibiting internal auditor from auditing areas where relative are employed. Sir सबको कॉम्पिटेंसी के साथ में एजुकेशनल बैकग्राउंड से ही लग रहा है, तो ऑब्वियसली बात है अगर मेरे पास डिग्री है सी आई ए की, सर्टिफाइड इंटरनल ऑडिटर जो कि इंटरनली रिकॉग्नाइज किया गया, तो फिर ऑब्वियसली बात है अगर मैं किसी कंपनी का इंटरनल ऑडिटर होऊँगा तो इंडिपेंडेंट ऑडिटर मेरी बात के ऊपर ज्यादा भरोसा करेगा। कहीं बुक में ये बात नहीं लिखी होगी, ये अनुभव से बताना पड़ेगा कि कॉम्पिटेंसी के लिए एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। कैसे प्रूफ करोगे कि आप कॉम्पिटेंट हो? आप किसी कंपनी में इंटरव्यू देने जाते हो तो आप बोलते हो ना मेरे में क्वालिफिकेशन है, मेरे में ये कॉम्पिटेंसी है, तो कैसे जज करता है वो आपको? आपके वर्क एक्सपीरियंस के बेसिस पे जज करता है क्या? हम्म, आप किसी कंपनी में जॉब मांगने जाओगे, आप बोलोगे मुझे 20 साल का एक्सपीरियंस है ऑडिट की फील्ड में, रख लेंगे वो काम पे आपको। केवल एक्सपीरियंस के बेसिस पे नहीं, प्रोफेशनल डेजिग्नेशन, प्रोफेशनल सर्टिफिकेट, उस एक्सपीरियंस को जस्टिफाई करने के लिए कि आपने काम वाकई किया है उस फील्ड में, आपके पास कोई ना कोई प्रोफेशनल डिग्री होनी चाहिए। तो प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन के कारण आप, तो अब आप ऐसे कीवर्ड्स बना सकते हो। देखो कितने सारे क्वेश्चन आप आज कर पा रहे हो, बहुत सारे क्वेश्चन आपने आंसर दिए। चलिए अगला क्वेश्चन। सर बी और डी क्यों नहीं हो सकते? द प्रोसीजर परफॉर्म बाय, वो क्या बोल रहे हैं, independent auditor should understand internal audit.
तो सर अभी आपने एक बताया था नेचर टाइमिंग कि अगर हम तो वो तो हमने बोला था सर इंटरनल ऑडिटर के काम को यूज कर लेंगे। क्या सी ही होना चाहिए इसका आंसर, या मैं कंफ्यूज करने की कोशिश कर रहा हूं आपको, या आपके मन में कोई और आंसर आ रहा है? सी बोल रहे हैं बच्चे। तो सर सीधी बात, internal audit, nature, timing, next, तो ये कीवर्ड बना सकते हो आप ऐसे एग्जाम में, क्वेश्चन में गारंटी के साथ कह रहा हूं आपको, रिव्यू प्रोवाइडर्स के अंदर से ही कॉपी पेस्ट होते हैं। एमसीक्यू में तो आप पार पा ही लोगे। तो आज आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट टास्क सीखा और केवल टास्क को नहीं सीखा, और कमाल की बात है आपने 90% क्वेश्चन क्लास में मेजोरिटी स्टूडेंट ने सही दिए, तो ये बहुत अच्छी बात है। मेरे लिए भी एक सेटिस्फेक्शन वाली बात है कि आप सभी लोग जो सुनते हो उसको अप्लाई करने की कैपेबिलिटी आपके अंदर डेवलप हो गई है। That's excellent. मतलब आज का लेक्चर एक सेटिस्फैक्ट्री था मेरे लिए भी और आप लोगों के। चलिए तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में किसी नए टॉपिक के साथ में। जब तक रिवीजन चालू रखिए, मॉक टेस्ट में आपकी परफॉर्मेंस बहुत हद तक डिपेंड करती है आपके अगले, मतलब आप ऑडिट की जो मेन लेक्चर को किस तरीके से समझेंगे। तो फर्स्ट दिसंबर के फर्स्ट वीक में होगा। तो अभी थोड़ी सी क्लास नई बैच डिले कर रहा हूं क्योंकि मेरे को लगता है थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअली आप लोगों को पॉलिशिंग की और रिक्वायरमेंट है। अभी 8-10 क्लासेस मुझे लगता है और लेनी पड़ेंगी, जिससे कि आप थोड़े से और पॉलिश्ड हो जाओ और मेन करिकुलम को भी बेटर तरीके से समझ सके। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास, जो आपको सभी को टाइमिंग पता है उसके अकॉर्डिंग ही है। कल की जगह आज हमने क्लास को कंसीडर कर लिया।